नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डीएलएड 17 अवशेष और 18-19 बैच के जो सभी एग्ज़ाम हैं उसके संबंध में परीक्षा सेंटर जो है उसके लिए एक नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है। आज जो है वो 1 अक्टूबर 2020 जो है वो तारीख है। देखते हैं क्या नोटिफिकेशन जो है वो निकल कर आया है। तो ये नोटिफिकेशन कल यानी कि 30 सितंबर 2020 को जारी किया गया था। अगर आप देखेंगे इसमें तो जिला निरीक्षक, जिला विद्यालय निरीक्षक समस्त उत्तर प्रदेश को जो है वो संबोधित करते हुए पीएनपी की तरफ से जो है वो लिखा गया है। इसमें विषय क्या है? इसमें विषय है डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण की परीक्षा कराए जाने हेतु जो परीक्षा केंद्र हैं उनकी सूची उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। इसके अंतर्गत बात करते हैं तो पत्रांक संख्या लिखी है। उसके बाद लिखा है कि राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा अनुमोदित परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार डीएलएड बीटीसी की परीक्षा दिनांक 30/10/2020 से दिनांक 11/11/2020 तक प्रदेश के समस्त जनपदों के निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर संपादित होगी। वर्तमान में कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के दृष्टिगत बचाव के संबंध में राज्य सरकार द्वारा जारी जो दिशा निर्देश हैं उसके अंतर्गत सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइजिंग का पालन करते हुए उक्त परीक्षा संपादित कराई जानी है। परीक्षा आयोजित कराए जाने के संबंध में जनपदवार प्रशिक्षणरत जो अभ्यर्थी हैं उनकी सूची आप द्वारा परीक्षा केंद्रों का निर्धारण किए जाने हेतु प्रेषित की जा रही है। आगे लिखा है, अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि परीक्षा केंद्र निर्धारित करते समय इन बातों का ध्यान रखें। पहला है कि परीक्षा केंद्र जनपद मुख्यालय से नज़दीक हो, वहीं आवागमन हेतु पर्याप्त संसाधन की व्यवस्था हो तथा अभ्यर्थियों के पहुंचने में असुविधा ना हो। दूसरा है कि परीक्षा केंद्रों का निर्धारण इस प्रकार किया जाए कि कोविड नाइन्टीन बचाव हेतु निर्धारित जो मानक हैं उनके अनुसार सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए धारण क्षमता निर्धारित की जाए, जो न्यूनतम जो है वो 300 की जो है वो होगी। इससे अधिक जो प्रशिक्षार्थी हैं उनको बैठाने की व्यवस्था सोशल डिस्टेंसिंग मानक के अनुसार तो धारण क्षमता का उल्लेख भी अलग से जो है वो किया जाए और साथ परीक्षा केंद्र पर थर्मल स्कैनिंग की समुचित व्यवस्था भी होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक न्यूनतम संख्या भी दे रखी है 300। तीसरा देखते हैं पॉइंट, परीक्षा केंद्र अच्छी ख्याति वाले राजकीय अशासकीय सहायता प्राप्त इंटर कॉलेज जो है उनको ही निर्धारित किया जाए। तो काफ़ी लोग ये पूछते हैं कि उनका सेंटर कहाँ जाएगा, तो जैसे कि हमेशा जाता है आपका राजकीय या अशासकीय सहायता प्राप्त इंटर कॉलेज, सेम प्रत्येक साल की तरह उसी प्रकार से जो है वो जाएगा, किसी प्रकार से प्राइवेट कॉलेज वगैरह में नहीं जाएगा।
आगे लिखा है, जहां पूर्व में परीक्षा शांतिपूर्ण और सुचारू रूप से संचालित हुई है उन्हें परीक्षा केंद्र बनाए जाने में वरीयता प्रदान जो है वो की जाए। इसके अलावा दीवार खराब छवि वाले जो विद्यालय हैं वो परीक्षा केंद्र कदापि ना निर्धारित जो है वो किए जाएं। पूर्व में जिन परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा के दौरान विभिन्न प्रकार की शिकायतें प्राप्त हुई हैं उन्हें भी परीक्षा केंद्र कदापि जो है वो ना प्रस्तावित किया जाए। आगे है कि मान्यता पत्र निर्गमन के पश्चात जिन विद्यालयों के जो परीक्षार्थी हैं उनके कम से कम दो बैच परीक्षाओं में सम्मिलित हो चुके हों उन्हीं को जो है वो परीक्षा सेंटर बनाया जाए, ताकि जो नकल संबंधी है या किसी प्रकार की जो शिकायतें मिल रही हैं वो जो है वो मिलने से बचा जा सके। तो जहाँ पर ऑलरेडी सेंटर दो बार बनाया जा चुका हो उसको लेकर लिखा है। अगला है, केंद्र बनाए जाने वाले जो विद्यालय हैं उनमें चार दीवारी, मुख्य प्रवेश द्वार पर गेट की व्यवस्था होनी चाहिए। अगला है कि परीक्षा केंद्र बनाए जाने के लिए विद्यालय मुख्य संपर्क भाग से जुड़ा होना चाहिए ताकि वहां आसानी से पहुंचा जा सके और प्रश्न पत्रों की गोपनीयता की आकस्मिक जांच और नकल विहीन परीक्षाओं का पर्यवेक्षण सुगमतापूर्ण जो है वो संपन्न कराया जा सके। आठवां है कि यह सुनिश्चित किया जाए कि किसी भी दशा में परीक्षा केंद्र पर तंबू तैनात लगाकर खुले में परीक्षा आयोजित ना कराई जाए। नवा है कि परीक्षा केंद्र उन्हीं संस्थानों को बनाया जाए जिसमें सीसीटीवी कैमरा की भी व्यवस्था हो, जिससे परीक्षा की मॉनिटरिंग भी की जा सके। दसवां है कि विद्यालय की धारण क्षमता के सापेक्ष ही परीक्षा केंद्र भी आवंटित किए जाने की व्यवस्था का दृढ़ता से पालन किया जाए और जिन विद्यालयों में प्रबंधकीय और प्रधानाचार्य के मध्य विवाद हो उन्हें परीक्षा केंद्र कदापि ना बनाया जाए। लास्ट वाले पॉइंट में आपका लिखा है कि जहां पर भी आपका सेंटर जाए वहां पर आपका डीएलएड जो है वो ना संचालित हो, यानी कि वहाँ पर किसी प्रकार की डीएलएड क्लासेस ना चलनी हो। ये सारी चीज़ों को लेकर लिखा हुआ है कि परीक्षा केंद्र के परिसर में डीएलएड संस्थान संचालित ना हो और अगर ऐसा है तो इसका भी स्पष्ट उल्लेख किया जाए। और लास्ट में लिखा है कि उक्त परीक्षा जनपद स्तर पर आपकी देखरेख में कराई जानी है, अतः परीक्षा की शुचिता और पवित्रता को दृष्टिगत रखते हुए आपका सहयोग वांछनीय है। परीक्षा केंद्र निर्धारित करते समय उल्लिखित बिंदुओं का कठोरता से अनुपालन सुनिश्चित किया जाए। प्रकरण को सर्वोच्च वरीयता प्रदान करते हुए निर्धारित परीक्षा केंद्रों की सूची निर्धारित प्रारूप पर दिनांक आठ दस दो हज़ार बीस तक कार्यालय के मेल जो यहाँ पर दे रखा है इस पर जो है वो उपलब्ध कराने के लिए कर कहा गया है। यानी कि आठ अक्टूबर तक आपके जनपद में किन किन विद्यालयों को जो है वो परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा वो सूची जो है वो उपलब्ध करा दी जाएगी। नीचे इस प्रकार से देखिए एक सारणी भी जो है वो बनी हुई है। तो ये सभी आपके जो है पॉइंट थे जो कि आप देख सकते हैं अपने परीक्षा सेंटर में। तो यही था हमारे इस आज के अपडेट में। मेन पॉइंट आपका वही था, अशासकीय सहायता प्राप्त जो है वो विद्यालय, क्योंकि वही अधिकतर लोग जो है वो पूछा करते हैं। वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you for watching.